कि नमस्कार दोस्तों मैं स्ट्रोजर सचेजन स्वागत रभिनेंदम करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का सब्ताहिक राशीफल हम आपको सामने लेकर आए हैं लेकिन एक छोटी सी एक मिनट की ज्ञान की बात भगवान कहां मिलेंगे भगवान कहां है तो समने आपको यही बात बताई भगवान इसी धर्ती पर है आपके अंदर है आपके हिर्दे में है मेरे हिर्दे में हर इंसान के हिर्दे में है तो भगवान को अगर पाना है तो भगवान के नाम को जपना पड़ेगा किसी मंत्र को जपने के आउशकता नहीं है भगवान का नाम राधे राधे जपिये हरे रामा हरे कृष्णा जपिये हरी हरी जपिये नारायन नारायन जपिये तो जितना आप भगवान के नाम को जपेंगे उतने आपके कश्ट दूर होंगे इस बात को याद रख लिजेगा जितना आप भगवान के नाम को जपेंगे रह चलते, स्कूटर पे, मोटर साइकल पे, कार में, घर पे जितना भगवान का नाम जपेंगे उतना आपका जीवन कष्ट से मुक्त होगा मैं स्ट लॉजर सचिन, स्वागत करता हूँ आपका शुरुवात करते हैं सब्ताहिक राश्री फल्क की 22 तारीक से लेकर 28 तारीक के बीश का एक एक दिन, एक एक तारीक के बारे में बताएंगे पूरी वीडियो ध्यान से सुन लीजिएगा आपको आने वाले सब्ताह के बारे में बहुत कुछ पता चल जाएगा और छोटे-छोटे से एक या दो उपाय बताऊंगा उनको भी कर लीजिएगा तो और अच्छा रहेगा और चैनल को सब्स्ट्राइब कर लीजिए, बेल आइकन की पटन को दबाईए फेस्ट्राइब करें आईए अब बात करते हैं आप ये राशी फल्की सब्ता की शुरुआत में आप मुकदमे बाजी के मामलों को सलजाने में पैसा खर्च करेंगे सब्ता के मद्द में स्वास्तिस समंदी समस्याओं या इलाज पर पैसा खर्च हो सकता है बैंक में या किसी सरकारी काम में या किसी भी काम में आप रिश्वत देने की कोशिश ना करें किसी सीधे काम को नंबर दो से कराने की कोशिश ना करें नहीं तो मकर राशी वालों आपको परिशान होना पड़ेगा या कोई भी नंबर दो का काम ना करें सब्ता का मद दिभाग संकेत दे रहा है कि आप अपने जीवन साती पर खर्चा करेंगे, आप खर्चे दो तरीके से होते हैं, या तो प्यार में खर्चा होगा, गिफ्ट देंगे या फिर उनकी सिहत पर खर्चा होगा, इसके अलावा आपके लिए मजबूस संभावना बन र हैंगी, बच्चा, बुड़ा और जवार सबके चेहरे पर होगी मुस्कार, पूरी तरीके से आपकी पद्ध परतिष्टा बढ़ेगी, और आप मिश्वास के लिए या समझ शुप नहींगी, थोड़ा सा आपका आप मिश्वास डावाडोल होगा, महत्पूल कामों को करने आप के दना देखने को मिलेगी, निराशा से बचने के लिए, मेडिटेशन करें, सोच समझ कर फैसले लें, जल्दवाज ना मरें, 2223 तारीकों धं में बढ़ोतरी और खर्च में बढ़ोतरी दोनों तैय हैं, खर्च वैसे करें, जैसे करने चाहिए, जरोर से ज़्यादा ख भागे का साथ मिलेगा, संबत्ती और दोनों से जुने हैं मामले जो उल्जे थे, वो सुल्जेंगे, और कुछ मामले और उलज जाएंगे, आप अपने द्रन मनोबल से किसी भी चुनोती को निप्टा सकते हैं, तैयार रहिएगा मजबूती के साथ, आपको कुछ होगी, राजनीती से दूर है, महतपुर्ग काज़ाच जो भी होते हैं, काज़ होते हैं, उनको संभाल के रखें, जीवन शैली तरह खान पान की आद्तों में लापरवाही छोड़नी होगी, आप जल्दी दुखी भी हो सकते हैं, किसी बात को लेकर रहिग दम में सुखी भ खर्चा बहुत होगा, कमाई भी होगी, स्वास्त अच्छा रहेगा, मन में पसंता उस्ता बना रहेगा, किसी पारवारी के समाजी कुस्तों में भाग लेंगे, वपाई लोग वपार में उननती के उद्देश से यात्रा पड़ जाएगे, खेल प्यार गड़े रहेंगे, आपको किसी भी प्रगार के नंबर दो वाले काम से बचना होगा, 23 में की बात करें, तो आज आपका स्वास्त ठीला रह सकता है, आपको अपने चुपे होई शत्रों से सावधान रहना होगा, अपने मन की बाद, अपने कारिक की बाद, अपनी रणीती किसी से साज़ा नही करनी हैं दोका कहा सकते हैं जहां तक संभव किसी से कुछ उधार ले नहीं किसी को कुछ उधार दे नहीं वन्हाइए वापिस करने में मुश्किले आएगी आपको हानी पहुचाने की कोशिष करेगा ध्यान रख्या अपना 24 माई की बात करें तो आप अरिवार के साथ पिक्निक मनाने जाएंगे, अविवाहित लोगों को मित्रों या सगे समंदियों से विवाह के प्रस्ताव पराप्त हो सकते हैं, या समय प्रेम समंदि के लिए बहुत ही अच्छा है, आप एक कदम आगे बढ़ाएंगे, आपको श माई की बात करें तो आज करें जीवान साथी का साथ और सवयोग प्राप्त करने के लिए उत्तम है, आपको निश्य रूप से एक दूसरे का सवयोग मूलेगा, आप रमांटिक मून में होंगे, पढ़ाई के लिए समय अच्छा है, वैपारियों के लिए समय अच्छा है, नई यारी दोस्ती, नई पार्टनर्शिप हो सकती है, आपको नए प्रेम संबंद शुरू हो सकते हैं, जमा कुझी बढ़ सकती है, परन्तो बहुत ज़्यादा जरोस से ज़्यादा किसी पर यकीन करना, अंध विश्वास करना भारी पढ़ेगा, स्वास्ते सामाने रहेग 26 मई की बात करें, अविभाहित लोगों को विभा के प्रस्ताव पराप्त होंगे, प्रेमी प्रेमका को मिलने का आउसर मिलेगा, वेपारियों को किसी नए साज़ेदारी और वेपारी प्रस्ताव की पराप्ती होगी, कोट कर्चरी के मामले में शुरू पराप्त होंगे, जीवत साथी से आपके संबन अच्छे रहेंगे, सस्वाल पक्षी तरफ से धर्म दाप्ती और आर्थिक सहाथा के संगेत हैं, आपके बच्चे भी आपका पुरा संबान करेंगे, विद्यार्टियों के लिए बहुत अच्छा समय हैं पढ़ाई के लिए और जो लोग नौ आपको सफलता जरूर दिलाएंगे, 27 मई की बात करें तो वहां चलाते समय सलक पर चलते समय हर कारे को करते समय सावधानी रखें, आज का दिन निवेश करने के लिए शुब नहीं है, जीवन साती से तालमिल बनाए रखें, कुछ अनावश्यक तनाव रह सकता है, अनावश शेयर मार्केट्स पे हामी हो सकती है, जीवन साती से वचारिक मद्भेथ हो सकता है, प्रेम समंद में तराओं हो सकता है, कमर में दर्ध हो सकती है, पैरों में दर्ध हो सकती है, चोट लग सकती है, भाशा में करवाहट आ सकती है, अनावश्यक समस्याएं जिनके बारे में स तोचा ना हो, वो भी आपको परिशान कर सकती है, तो सावधान रहिएगा, कुल बिलाकर आपके लिए 70% ये सब्ता, शुफ परिणाम दे रहा है, दो नंबर आपके लिए लखी रहेगा, आप जानते हैं, वो उपाए, जो सभी कष्टों को हमसे दूर कर देगा, सब को सुन लिया, जान लिया, समझ लिया, अब उपाए की बात आ गई, तो सबसे पहला उपाए ये है, जिस भी देवी, देवता को आप मानते हैं, जिससे आपका प्रेम हैं, जिससे आपका लगाओ है, उनके नाम और जब करें, जो भी हो, जिससे मुझे रादे रादे पसंद है, ले रादे रादे जबता हूँ, आपको कुछ और पसंद होगा, किजी भगवान के नाम को जबें, मंदिर जाएं, रोज मंदिर जाने का मौका नहीं मिलेगा, लेकिन घर बैठे अराम से दस मिनट भी अपने इश्वर को याद कर लेंगे इससे बड़ा कोई उपाय नहीं है नमबर एक, दूसरा हन्मान चरीशा सुवेश शाम पढ़िए कोई दिक्कत नहीं है दो काम करिए आपके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाएंगे सभी कष्ट दूर हो जाएंगे मात्र इन दो उपायों से अब एक तीसरा सबसे बड़ा महाउपाय है वो भी इश्वर नहीं बनाया है कि आप अपनी जर्म कुली की जाच कराएं देखिए जर्म कुली में जो सितारे हैं ना वो आपके कर्मों के हिसाब से अच्छे या बुरे बैठे हैं खराब बैठे हैं कमजोर बैठे हैं उसको सही करने के लिए प्रयास आपको करना पड़ेगा क्योंकि भगवान ने आपको इंसान बनाया है जानवर नहीं बनाया है तो आईए और अपनी किसमत को चमकाईए देखिए जिसको सफलता मिल गई वो इंसान बन गया और जिसको सफलता नहीं मिल गई वो जानवर की तरीके से इधर उधर भटक भटक की अपना जीवन जीता रहता है लोग भी यही कहते हैं ना समझदार वक्ति को यही कहते हैं तुम इंसान हो और जो जिसके पास दिमाग नहीं होता उसको क्या कहते हैं आप पुदी जानते हैं तो दिमाग उसी का खराव होता है गलत देने वही लेता है जिसके सिदारे खराव होते हैं कहते हैं ना वक्त महरवान तो गदा भी पहलवान तो यही वक्त जो है इसी को महरवान करने के लिए आपको अप्ती जनम पुल्ली दिखानी होगी यह जो नमबर आप देख रहे हैं इस स्रीन पर इनमें आप पॉंटेट करिए मैं आप से बात करूँगा बहुत अच्छे से आपको आपके बारे में बताऊँगा आपके सितारों के बारे में यह भी बताऊँगा क्या उपाय करने है उन उपायों को करिए और यकीन मालिए आपका वक्त बहुत मजबूत हो जाएगा और अब कभी भी दिक्कत नहीं पाएंगे क्योंकि जोतिश ही एक ऐसा शास्त्र है जो आपके जीवन को उचाईयों पर ले जा सकता है आईए देर किस बात की है नमस्कार वेक्ति जब भी पैदा होता है तो उसे कुछ पता नहीं होता वो क्या करेगा क्या बनेगा क्या कुछ उसको चाहिए क्या नहीं चाहिए लेकिन जैसे जैसे जिनगी चलती जाती है उसकी शाएं बनती जाती है पैदा होने लगती है और जो लगती महत्व कांशी होता है उसे बहुत कुछ चाहिए होता है लेकिन हमारे सो दुश्मन है जो हमें पीछे कर देते हैं आगे बढ़ने ही नहीं देते हैं कई बार सितारे भी आपके दुश्मन बन जाते हैं कई बार आपके आज पास के लोग भी आपके दुश्मन बन जाते हैं तो अगर सितारे दुश्मन हैं ग्रह दुश्मन हैं आज पास के लोग द पत्थर उनसे भी लड़ेगा और इनसान के रूप में जो लोग होंगे उनसे भी लड़ेगा ऐसी ताक्तों से भी ये पत्थर लड़ेगा जो आँखों से नहीं दिखाई पड़ती हैं, यानि कि आपको हर तरीके की सुरक्षा देगा और जब सुरक्षा आपके पास है, तो पर सुरक्षा का दूसरा नाम है सफलता, सफलता पानी है तो इसको पहनिए, राशी कोई सी भी हो, महिला हो, पुरुष हो, यकीन मानिए, ये रत्म आपको हर तरीके से सभी प्रकार की खुशियां दे देगा, इसका कोड है L8 और ये पंच धातों में मड़ा हुआ आपको मिल से दो हजार दो सो रुपए अभी ओर्डर करें, नमस्कार